हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। तो रोज़ की तरह आज लेकर आए हैं बहुत ही काम का यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स जो पुराने दीपक को लेकर आए हैं। दिए दिवाली तो ख़त्म हो गई है और इस पुराने दिए को भूल कर भी ना फेंके। सारे जितने हम दिए अपने घर में जलाए थे सारे दिए को इकट्ठा करके और देखिए रख दिए हैं और इसे हम अपने यूज़ में लेंगे, यानी कि काम में लेंगे। तो चलिए बताना शुरू करते हैं। सबसे पहले सारे दियों को हमें अच्छे से धुल लेना है। इसे वॉशिंग पाउडर डाल के या शैम्पू डाल के यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए हम ले लिए हैं थोड़ा सा गुनगुना पानी और इसमें हम शैम्पू डाल के इसको धो ले रहे हैं ताकि इसमें तेल का जो घी का जो चिपचिपापन है सारा ख़त्म हो जाए। और इसे हम इस तरीके से रख दिए ताकि ये सूख जाए। तो फर्स्ट टिप्स है वो है दोस्तों, देखिए यहाँ पे जब भी हम लोग दाल वगैरह बनाते हैं तो तड़का लगाना होता है तो हम लोग कलछुल में लगाते हैं तड़का। तो यहाँ पे क्यों ना हम ये जो मिट्टी का दीपक है इसमें तड़का लगा के देखिएगा एक बार, और ये जो दाल बनेगा ना तड़का वाला, तो ये दाल बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो पहले के ज़माना में जो दादी नानी हमारी होती थी तो मिट्टी के बर्तन से ही, दिए से ही ज़्यादातर तड़का लगाती थी, दाल में हो गया या रायता में हो गया। तो यहाँ पे देखिए दाल में हम तड़का लगा रहे हैं, जीरा डाल दिए हैं और मिर्च डाल दिए हैं। और देखिए इसका बहुत ही अच्छा स्वाद लगता है, सोना सोना एकदम से मिट्टी वाला सोनाई बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो देखिए बहुत ही कमाल का आइडिया है दोस्तों, आप लोग भी ट्राई कीजिएगा। तो एक दीपक से हम काफ़ी सारे ऐसे काम कर सकते हैं और काम को आसान बना सकते हैं। तो चलिए अगला टिप्स देख लेते हैं। अगला टिप्स है, यहाँ पे हम एक छोटी सी बाउल ले लिए हैं और एक चम्मच हम डाल दिए हैं वॉशिंग पाउडर और एक चम्मच हमें डाल देना है यहाँ पे सोडा खाने वाला। और दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से यहाँ पे मिला लेना है और इसके बाद दो चार बूंद पानी डाल दीजिए और इसको भुरकुंडी लेक जैसा इसको सान लेना है, ज़्यादा गिल्ला नहीं करना है, नहीं तो ये मेरा ज़्यादा अगर पतला हो जाएगा, गिल्ला हो जाएगा तो अच्छा नहीं रहेगा। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से पानी ऐड करते जाना है और इसको मिलाते जाना है। तब हम हाथों से इसको मिलाएंगे। ये देखिए भरभरा सा एकदम से बहुत ही अच्छा बन गया है। और अब हमें क्या करना है कि एक दीपक लेंगे और दीपक में अच्छे से इसको चाँप चाँप के अच्छे से भर लेंगे और भरने के बाद इसको हमें क्या करना है कि धूप में सुखा देना है। तो इसे रख दीजिए, अगर टाइम है आपके पास तो धूप में रख दीजिए सूखने के लिए, नहीं तो थोड़ा सा आग जला के, गैस जला के उस पर रख दीजिएगा। तो ये जो जितना जो सरफ है, ये जो हम डाले हैं डिटर्जेंट और बेकिंग सोडा, ये अच्छे से सट जाएगा और सूख जाएगा। तो चलिए दोस्तों इसे हम पहले सुखा लेते हैं। सुखाने के बाद देखिए जब भी हमें तेल वाले सामान बनाते हैं लोहे के तावे पे खाने पीने, जैसा कि पराठा हो गया, बचका हो गया, कोई चीज़ भी, तो हमारा तावा थोड़ा सा ज़्यादा एकदम से अजीब हो जाता है। इसे लगता है कि किस तरीके से मांजे। वैसे हमें ईंटा का टुकड़ा लेना पड़ता है इसको रगड़ने के लिए, तो क्यों ना एक दीपक से हमारा काम हो रहा है आसान, तो दीपक से ही, दिए से ही अपने काम को आसान करें। और देखिए कितना अच्छा तावा जो है बहुत ही अच्छा साफ हो जाएगा, एकदम क्लीन हो जाएगा।
तो ये देखिए, और इसको इस तरीके से रख दीजिए और ये काफ़ी दिन चलेगा। जो हम इसमें डिटर्जेंट डाले हैं ना, काफ़ी दिन चलेगा। तो आइडिया अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। जो अगला आइडिया, यहाँ पे एक हम दीपक ले लिए हैं और एक कपड़े को बिछा के और इस दीपक को अच्छे से फोड़ लेना है। बढ़िया से इसको थोड़ा सा महीन कर लेते हैं। और महीन करने के बाद देखिए, जैसे कि मिक्सी जार हमारा जब पुराना होने लगता है तो इसका ब्लेड का धार ना एकदम से भुथरा सा जाता है। तो यहाँ पे देखिए, हम एक दीपक से ये मिक्सी जार के ब्लेड को शार्प करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, इसको हम चूर के और इसको हम पाउडर बना लिए यानी कि पीस लिए हैं। तो ये तो पीस लिए तो एक काम हमारा कि पाउडर भी बन गया दीपक, और एक काम हमारा हो गया कि मिक्सी जार का जो ब्लेड है ना, इसका धार भी बहुत ही अच्छा शार्प हो गया। और ये जो हम पाउडर बनाए हैं इसे फेंकेंगे नहीं, बहुत ही काम में हम लेंगे दोस्तों। तो देखिए आधा हम इसको रख दिए हैं ताकि हमें जितना काम है उतना ही हम यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पे एक हम नींबू ले लिए हैं, ये थोड़ा सा नींबू ख़राब हो गया था, इसको हम इस तरीके से देखिए ये जो पिसा हुआ दीपक है इसमें हम अच्छे से मिला लिए हैं, यानी कि सान लिए हैं। और ये देखिए तांबे का बर्तन हो, पूजा का बर्तन दिए हो या पीतल का बर्तन हो, इसे साफ करिएगा। ये जो मिट्टी है, जो दिए को हम ऐसे ग्रेट करके लेते हैं, इसे हम पीस लिए हैं। ये देखिए, और एकदम से आपके पूजा के जो तांबे या पीतल के बर्तन है एकदम से चमक जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा से एकदम चमक हो गया है। लाइटनेस पहले देख रहे होंगे काला काला सा लग रहा था। और ये जो बत्ती को हम इकट्ठा किए थे, रुई की बत्ती को इकट्ठा किए थे, इसको हमें ले लेना है। एक हम ले लिए हैं तेज पत्ता और एक ले लिए हैं कपूर। और सारे चीज़ों को अच्छे से हमें इसे जला लेना है और जलाने के बाद पूरे घर में दिखा देना है। इससे क्या होगा कि मच्छर मक्खी कहीं कोने कोने से घुसे हुए भागेंगे और निगेटिविटी भी दूर होगा कपूर जलाने से। तो ये बहुत ही कमाल का आइडिया है दोस्तों। सारे टिप्स एंड ट्रिक्स काफ़ी काम के हैं। आप लोग को कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। हमें कमेंट का इंतज़ार रहेगा। दोस्तों प्लीज़ हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमें भी सपोर्ट कीजिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हम भी आगे बढ़ सकें।
दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों फैमिली में। और न्यू है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हर हर महादेव।